हलो फ्रेंट्स मैं आपकी दोड़ सुधा सिंग बिकलांग साथी ट्रेस्ट के दिव्यांगर चैनल से आप सबका स्वागत करती हूं और आसा करती हूं आप लोग सस्थ होंगे तो फ्रेंट्स आप लोगों को मेरी कहानी अंसुल जे रिस्ते कैसी लगी पसंद आई ना क्योंकि आज कल ये हर घर की कहानी है हम अपने बुजूर्गों को समझ नहीं पा रहे हैं जिसकी वज़े से उन्हें मतलब आज बहुत प्रॉब्लम हो रही है जब उनके अंतिम टाइ ही हमें नहीं समझ पा रहे हैं तो फ्रेंट्स हमें लगता है कि हमें इस टाइम पर अपने बुजूर्गों का काफी खयाल रखना चाहिए और कहते ना कि उनके दिल से निकली हुई एक दूआ आपको बहुत आगे ले जा सकती है तो हमें उन्हें इस टाइम पर पर परेशा समझेंगे अपने बुजूर्गों की मनोस्थिती को वह हमारा पुरा कभी नहीं चाहते हैं वह हमें समझाना चाहते हैं कि हम अपनी लाइफ आगे कैसे जीए तो फ्रेंट्स आप लोगों ने अब तक सुना कि कुसुम जी की पड़ोसन आती है जो उनकी बहु की थोड़ी स है गुस्थे में और वो कहती है कि मतल pint ऑल शोच्ती की माजी मेरी बुराई कर रही है और वह तंतमाती हुई च्छद पर चलिजाती है लेकिन वह कुसम जी की बाते नहीं सुनती हो आधिएधुरी बाते सुनकर ज़्चत पर चली जाती है वहां वह गुस्सा हो जाती है जह उनके बेटे पर पती पर भी इसका प्रभाव पढ़ता है कि घर में अक्सर लड़ाई जगड़ा होती रहती है जिससे उनका बेटा भी बहुत दुखी रहता है और जब भी उनके घर में छोटी छोटी बातों पर वहस हो जाती है तो उनकी बहुत अक्सर अपने माई के फोन क बताती है कि आज ऐसे ऐसे हुआ मम्मी जी ने ऐसे ऐसे कहा और इस तरह घर में घर की सारी बाते अपने माईगे में बताती है और वो अक्सर अपनी गलती अपनी मा से छुपा कर अपने सास की गलतियां सारी बताती है कि हाँ मेरी सास नहीं यह से कहा और वो अपनी बाते नहीं बताते तो जिसकी वज़े से उसकी मा भी कहती है कि मैं क्या बताओं बेटा मुझे नहीं पता था तुम्हारी सास ऐसी है और मैंने तो बहुत अच्छी समझ कर तुम्हारी शादी की थी और वो ऐसी है मुझे नहीं पता था वो भी अपनी बेटी के बेटी को समझाने के बजाए उसक गलत बातों से उसका कान भरती रहें रीमा का ब्युहार दिन-प्रदिन रूखा होता जा रहा था जहां पर वो निसास से कोई बात पूषनी होती थी अब वह उन से कुई बात नहीं पूषनी थी उनसे बेरुखी से बात करती थी उनकी हर छोटी सी छोटीशुटी गलती को व और वो कुछ भी करती मतलब वो कोई भी काम करती तो उस हर काम में नुक्स निकालती अगर उसे कुछ समझाना चाहती कि बहु ऐसे नहीं ऐसे करो तो वो कहती कि आप मुझे मत समझाईए मैं इतनी समझदार हूँ और आप अपना ग्यान अपने पास रखिए मुझे मत ग्यान दीजिये मैं बहुत समझदार हूँ दीरे दीरे इसी तरह वक्त वीत रहा था दोनों सास बहु में कटुता आ रही थी दोनों आपस में बात को सुल जाने की वजाए उस बात को लोग बढ़ाते ही जा रहे थे जिससे उनकी रिस्तों में काफी दूरियां आ रही थी इसी जिसमें जो है खुसम जी ने भी काफी सब काम किया जो भी करना था या बहुत अच्छे से सब लोगों ने तयारी की रीमा के माईके वाले भी उस टाइम वहां पर आए और जहां पर रीमा जो है अपने माईके वालों को जब उसके माईके वाले आए तो अपने माईके वाल और वो जिसकी वज़े से कुसुम जी को ठोड़ा सा लग रहा था कि कहीं उनके घर वाले ये ना सोचें मतलब उनके चान पहचान वाले ये ना सोचें कि उनकी बहु अपने माईके की तरफ जादा ध्यान दे रही है और अपने सस्राल वालों की तरफ कम ध्यान दे रही है उन्हें बुरा थोड़ा सा लग रहा था उनका बेटा भी माई के जैसे ही उसके सस्राल वाले आए वो उन लोगों की खातिरदारी में जुट गया और उसने का अपने रिष्टेदारों से एक बार भी हाल चालने लिया कि आप कैसे हैं क्या है तो इसके वज़े से उन्हें थोड़ा सा बुरा लग रहा था कि कल कहीं जो है कोई यह ना कहे कि आप कहां जाओ तो आपके बहु और बेटे दोनों अपने सुस्राल वालों की तरफ ज्यादा देते हैं हमाई तरफ द्यान नहीं दिया वह यही सब चीज़े सोच रही थी उनके दिमाग में चीज़े चल रही थी और तो पाटी चली पाटी पर कुसुन जिससे जितना हो पाए उन्होंने सब कुछ किया रिष्तेदारों को सबको सबकी आवा भगत की साम को सारे रिष्तेदार जा चुके थे जो है अरुड की शाली और उसकी सास वहीं पर रुख गई थी उनका घर ज्यादा दूर था जिसकी वज़े से उन्हें रुकना ही पड़ा और सारा काम समेट कर कुसुम जी अपने रू रुम में आएं और रुम में आकर जब वह सोई तो सो गई और सुबह जब नहाद होके फ्रेस्ट होके कीचन की तरफ गई तो उन्हों उस समय उनकी साली जो है चाय बना रही थी अरुड की तो वह अरुड की उससे पूछती है कि बेटा जो है श्वरी नास्ता बना रही थ जिसकी वज़े से वह अभी सो रही है उन्हें अभी उठेंगी तो भूख लग जाएगी और जीजा जी को आफिस जाना है तो मैं उनके लिए नास्ता बना रही हूं यह लीजिए पैन मम्मी जी आप चाय बना लीजिए ना जो चाय बनाने में क्या है कुसम जी पैन उठात किसी का भी सरीर खराब हो सकता है और फिर बुढ़ा पर में दिक्कत होती है तो कामकाज हमेशा करना चाहिए यह नहीं कि जब से बहु आ गई तो हम सारा काम बहु के ऊपर छोड़ दिये और खुद बैठकर खा रहे हैं यह चीजे नहीं होती है तो कुसम जी समझ जाते हैं कि कुछ यह करती नहीं है जो भी है वो मुस्करा कर जो चाय बनाती है तो उनकी साली भी कुछ और एक-दो सब्द ऐसा बोलती है जिससे उन्हें बड़ा बुरा लगता है बड़ा अपमान सा लगता है वो सोचती है कि छोटी है फिर भी हमको इस तरह बोली बोल रही है तो पिर या तुम उन्हें बड़ा सा फेल हुता है वी करता है वों चाय बनाकर अपने रूम में आते हैं एपने टले पती को चाय देती है नास्ता देती है तो तो जहनास्ता देने के बाद उनका चेहरा थोड़ा सा उतर जाता है तो उनके पती पुछते क्या हुआ तुम थक जादा गई थी क्या कल और तुमने कल काफी काम भी किया तो थक गई होगी तो वो कुछ बोलती नहीं है और चुप-चाप से मुस्कुरा कर रह जाती है पती पूस्ते हैं कि आखे बात क्या हो गई और क्यों मतलब तुमने तुम्हारा चेहरा गिरा गवा पर वो अपने पती से कुछ नहीं बताती बस वो यह सोचती है कि मेरी बहु तुम हमारी इज़त नहीं करती है कोई बात नहीं लेकिन आज उसके मायके वाले भी हमारी जैसा प्यार देती हूं पेटी जैसा मानती हूं फिर भी आज उसकी नजरों में मेरी कोई एहमियत नहीं है और उसने अपने घर में मेरे बारे में कितना सब कुछ गलत फैलार के रखा है इसी तरह वक्त बीत रहा था टाइम आगे बढ़ रहा था एक दिन कुसम जी के पती पेपर पढ़ रहे थे तब ही उनके सीने में काफी तेज दर्द हुआ उन्होंने कुसम जी से कहा कुसम जी ने तुरंत अपने बेटे को फोन मिलाया और उन्हें लेकर वो लोग हॉस्पिटल गए जहां पर जो है डॉक्टर ने उनका काफी इलाज किया और यहां पर उनके बेटे ने काफी जिम्मेदारी दिखाई अरूर अकसर आफिस जाते आफिस जाकर इसके बाद फिर अगर अपने पिता जी के पास हॉस्पिटल आते वहां पर उनकी केयर करते अपने घर आकर घर पर भी जो कुछ भी होता था उसकी देखभाल करते थे लेकिन काल के आगे उनकी डेथ हो जाती है, तो कुसम जी पर दुखों का पहार तूट पड़ता है, वो खुद को नहीं समाल पाती है, उन्होंने कभी भी अपनी लाइफ को बिना अपने पती की इमेजन ही नहीं किया था, पर जब उनके उपर ये दुख पड़ता है, तो वो एकदम तूट सी ज बहुतो अभी कुछ नहीं बोलती थी, वो जो भी बाते होती थी, वो सब इग्णोर कर जाती थी, उस टाइम तो उसने कुछ नहीं बोला, पर धीरे धीरे फिर वो अपना, उन्हों में फिर बहस होना शुरू हो गया, और एक दिन जो है, उनकी बेटे ने कहा कि मम्मी जो है अपिता जी का जो फंड है, जो भी है, उनकी जमीन जाइजा, वो इस चीजों की कागज आप हमें दे दीजी, हम उसके बारे में, उन्तलब कुछ देखने जो भी कारवाई करनी है, और कुछ जो भी है, वो आप्रिकेसन और दे दे दे, तो खुसंग जी देती तो है, पर उ पैसे कितने हैं सब कुछ यह जानने की पूरी लव कोसिस कर रहा है लेकिन उन्होंने सोचा कि ठीक भी है अगर यह कारवाई लेट हुई तो पैसे भी फस्ट जाएंगे और आप तो जो जिसको जाना था वो तो चला गया सब लोगों की लाइफ चल रही थी पर कुसम जी की लाइफ वही पर रुख चुकी थी उन्हें वह अक्सर रोती रहती थी अपने पती को याद करके उनके हाथ में कुछ नहीं था उनका उनका दर्द सहथ कोई नहीं समझ सकता था जिसकी वज़े से वह अक्सर रोती रहती थी उन्हें लग रहा था कि उनकी सारी खुशियां कहीं उनसे दूर चली गई है वो पूरा दिन शांत सी रहती थी, कुछ ज़्यादा बोलती नहीं थी उनसे जितना होप आता था उतना काम करती थी बहुत तो कुछ दिन नहीं बोली कि हाँ ठीक है इसके बाद फिर जब थोड़ा सा टाइम हुआ तो फिर उसने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया वो बाद बाद पर कुसुम जी को ताना देती, बाद बाद पर उन्हें भला बुरा बोलती अभद्रभातवाओं का प्रियोग करती और कुछ ना कुछ ओ कहती रहती जैसे लग रहा था कि कुसुम जी के पती के जाने के बाद कुसुम जी उसके उपर बोच बन गई है कुसुम जी भी ज़्यादा कुछ नहीं बोलती थी, उन्हें समझाने वाला जा चुका था क्योंकि उनके पती अक्सर जब भी कोई बात हो जाती थी, कोई लडाई जगड़ा हो जाता था तो उनके पती अक्सर उन्हें समझाते रहते थे, अब वो जा चुके थे लिश्की वजे से कुसुम जी खुद को समझाते हैं कि हाँ ठीक है बहू, है बोलने दो और फिर अब उनकी लाइब बची ही कितनी है और जो भी कहती है उन्हें कहने दो पर उनकी बहु जान बूच का छोटी-छोटी बातों पर नुक्स निकाला करती थी इधार कुसुम जी को पेंशन मिल रही थी और उनकी पती का कुछ फंड था जिसकी जैसे जब उन्होंने उसे चमा कराया तो उनकी बहु ने का मा जी को क्या जरूरत है पैसे की और इनका हुँ पेंशन मिल रही है जो है अगर घर का खर्च अब हम उसी से चलाते हैं आप अपना पैसाा उसे सेव करते रहे हैं जरूरत है मा को जो भी एक जरूरत यको जरूरत होगा हम लोग दे ही देंगे क्या जरूरत है कि अपना पिंसन अपने पास रखें तो इस पर उनका बेटा कहता है कि नहीं अपकी बार मैं पिंसन निकाल कर लाया हूँ माजी को दे देते हैं ये माजी का है माजी को अपने हिसाफ से खर्चा करने दो तो इस पर उनकी बहु कहती है तो घर का खर्चा घर मे भी तो खर्चा होता है माजी के घर के खर्चे में अपना पिंसन नहीं दे सकती है और माजी को जरूरत ही क्या है पैसों की तो काफी दोनों मिया बीबी में बाते होती काफी बहस होती है तो कुसुम जी भी सोचती है कि ठीक है घर में लड़ाई जगडा ना हो लेकिन उनके मन में बात आती है कि आज ही मेरा पैसा है मेरे पती का पैसा है जिस पर मेरा कोई हट नहीं है मैं क्या छोटी छोटी बातों के लिए छोटी छोटी चीजों के लिए अपनी बहु के सामने हाथ फैलाओं कि हां मुझे इस पैसे की जरूरत है क्यों मेरी बहु नहीं समझ पा रह और क्या मैं बहु को नहीं लगता कि मैं उसके सामने अगर हाथ फैलाओंगी तो मुझे बुरा लगेगा यह सारी बाते वह सोच रही थी उन्हें बहुत टेंशन हो रहा था और यह सारी बाते वह सोच रही थी कि आज बेटा बहु सब लोग उस पैसे के पीछे पड़े हुए हैं जो कि उनके पती का पैसा है पैसा है वह सारी बाते सुनकर उन्हें बुरा भी लगता है और वह आज बहुत दुखी रहती है इस बात से इस बहुद चोग कर वह अज खाना ठीक से नहीं खाता है और अपनी रूम में जाकर सोजाती है और इस तरह जो है जब रूम में जाती है तो उनके मन में काफी सवाल चलता है काफी questions आते हैं कि आज उनका बेटा जिसको उन्होंने नो महीने पाला था और जिसको उन्होंने इतना प्यार दिया था आज उनका बेटा अपनी पत्नी के कही बातों में आ जाता है कि हाँ मुझे पैसे की को ज़िए जरूरत नहीं है दूसरे दिन उठती है तो फिर धर में फिर छोटी छोटी बातों को लेकर अब तो बहस होने का रोज एक बहस होता ही रहता था अक्सर उन लोगों के बीच में कुछ ना कुछ ऐसी चीज़े होती ही रहती थी और जब कुसम जी दूसरे दिन सुबह तो वो सुबह उठकर फ्रेस होकर भी मन से मानिंग वाक के लिए चली जाती हैं वहां जाकर वह वहां पर टहलती हैं और क्योंकि आज वह बहुत दुखी थी किसी उनका मन नहीं लग रहा था रात में उनकी नीद पूरी नहीं हुई थी तो वह मानिंग वाक अच्छे से नहीं पर बेट जाती हैं वहां पर बंच पर बाइठ वहीं वह सूसती है अपने बहू और बेटे अपने पती के बारे में एक आजकल कहसा जमाना हो गया है आजकल वचे, क्यों नहीं समझते हैं प्रयवerem के आधिक आ का हमारे बचे कमें क्यों नहीं की अपना मानते हैं क्या हम उनके बार ये में कुछ गलत करेंगे हर बात पर भुस्सा करते रहते हैं और कोई भी बात हो जाती है तो उसे साधगी से कहने की जगा वो चिला कर बात करते हैं क्यों नहीं है यह чीजे वो समझ रहें कि उनका बुरा नहीं चाहेंगे, तो उस पर उनके पती जो होते है, बुजरु दंपती में, जो पती होते हैं, और कहते हैं कि तुम क्यों परेशान हो रही हो, बच्चे हैं, उन्हें अपनी लाइफ जीने दो, हम बूड़े हूं चुके हैं, और आज अब जो है हमारे बच्चे हमारा कहना क्यों मानेंगे तो इस पर उनकी पत्नी कहती है कि क्यों नहीं मानना चाहिए उन्हें हमारा कहना कि हम उनका बुरा चाहेंगे बहु पराये घर से है पर बेटा तो हमारा है उसे तो हमें समझना चाहिए बस बहु की बात पर यकीन कर लेता है, बहु कुछ भी कह देती है, उस बात पर वो यकीन करके हमें भला बुरा बोलने लगता है, मैं मानती हूँ कि वो अपने सस्राल वालों को बहुत मानता है, और अच्छे बात है, हर रिष्टे को बहुत मान और सम्मान देना चाहिए, पर उनके आगे हमें भी तो वही मान संमान मिलना चाहिए, हम उनके माता पिता हैं, और जब भी सव्रालोलो को कोई तकलीफ होती है, हमारा बेटा परिशान हो जाता है, लेकिन हमें जब बहु हमें कुछ कहती है, अपमानित करती है, तब हमारे बेटे को क्यों दर्द नहीं होता ह ऐसा लगता है कि हमारा बेटा पराया हो चुका है जी आज की जमाने में तो लड़कियों से ज़्यादा लड़के पराय होते जा रहे हैं लड़कियां फिर भी शादी के बाद अपने माबाप की केर करती हैं उन्हें याद करती हैं उनका खयाल रखती हैं सस्राल में होते हुए भी पर लड़की हमारे अपने पास होते हुए भी सस्राल वालों का तो खास खयाल रखेंगे पर अपने घर वालों का, अपने माबाप का, अपने भाई बेहनों का ख्याल क्यों नहीं रख पाते हैं, वो अपने ही बीबी के कहने पर मम्मी पापा को क्यों छोड़ देते हैं, उनकी बुज़र्द दंपत के हजबेन ने कहा, कि साइद आजकल दौर ही यही चल रहा है, जो है हमारे बच्चे हर रिस्तो का कदर करें, यह हम नहीं कहते हैं कि हाँ अपने सुस्रार वालों ना मान सम्मान दो या अपने घर वालों या रिष्तेदार ने दो, सब को मान सम्मान दो, और और अगर मैं देखती हूँ कि जब भी उसकी सालीस रहेज या साससुर आते हैं हमारा बेटा खुशी सख्य लुड़ता है लेकिन जब भी हमारे घर में बेटी या दामात कोई ऐसे आते हैं तो हमाई बहु को बुरा क्यों लगता है आखिर वो भी तो उन्हीं के रिस्तेदार है कौन सा आज कल उनके पास टाइम है कौन उनके पास कौन कहां रहने आ रहा है तो उन्हें तो उस पर हमाई बहु को तो उनका मान सम्मान करना चाहिए और मैं अपने बेटे से कुछ इसलिए नहीं कहती हूँ क्योंकि वो परेशान हो जाएगा उसे घर भी देखना ओफिस भी देखना है सब कुछ देखना है अगर मैं उससे कुछ कहती हूँ तो उसे परेशानी होगी उस बुज़र्ग महिला ने कहा तभी वो उस बुज़र्ग पती ने कहा कि क्या कर सकते हैं छोड़ो भी और हम लोग अपनी लाइफ जी रहे ना हमें पेंसन मिल रही है और पेंसन से हमारा खर्चा चल रहा है वो उनकी लाइफ है उन्हें जीने दो तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है तो इस पर बुज़र्ग महिला कहती है वो कैसे नहीं रही है आप पेंसन पाते हो तो उस पर भी तो बहु अजमाती है और उस पर भी वो सोचती है कि हम लोग घर का खर्चा चलाएं और उसके पती जो पैसे कमा रहे है वो उसकी पच्चत हो हम लोगों ने तो इतने दिनों तक घर का चलाया जी और कम से कम अब तो हमें अपनी लाइब जीने दे इससे अच्छा तो हम बृद्धा आस्रम चले जाते हैं कम से कम वहां पर हमें सुकून के दोपल तो मिलते हैं तो इस पर उनके पती कहते हैं कि हम वहां कैसे जा सकते हैं मुझे भी मेरा भी मन है कि कम से कम हम लोग वहाँ चले जाएं, बृद्धा अस्रम चले जाएं, वहाँ पर हम लोग अपनी लाइप जी सकते हैं, लेकिन हम लोग वहाँ कैसे जा सकते हैं, वहाँ पर हमारा समाज क्या कहेगा, कि बेटे, बहु, बेटी होते हुए भी हम लोग बृद्धा अस्रम चले गएं, तो उनकी पतनी कहती है कि हा समाज के डर से हम लोग तो कहीं नहीं जा सकते हैं लेकिन हम लोग कब तक इस तरह अपने मन को मारते हुए जीएंगे कुसम जी उनके बाते सुने जा रही थी उन्हें बहुत तकलिफ हो रहा था उनके दिमाग में भी ये सारी बाते आ रही थी कि आखिर क्यूं आखिर हर रिष्टा हर इंसान इतना अंसुलजा क्यूं है तो फ्रेंट्स मेरी ये कहानी अंसुलजे रिष्टे भाग दो यहीं पर समापत होती है भाग तीन और अंतिम भाग लेकर मैं फिर हाजिर होती हूँ और कोशिस करती हूँ इस रिष्टे को सुलजाने का इसमें कुछ स्लियोसन देने का तो अगर आप लोगों को पसंद आत है और फ्रेंट्स एक बात और मैं कहना चाहते हूं हमारे बुचुर्ग आज हम उन्हें मतलब आज हमने उन्हें सोचने पर मजबूर कर दिया है कि वह व्रिद्ध हास्रम की तरफ पलयान कर लें क्या फ्रेंट्स हम लोग एक बात यह बता सकते हैं आप लोग कि जब आप छ कितनी मुस्किनों से काटी है तो आज हम जब अपने बुचुर्गों का करने वाले हुए हैं जब आज हमारे बुचुर्गों ने हमें पाल पोस कर बढ़ा कर दिया इस दुनिया से लड़ने की सिच्छा दी है तो क्या हम अपने बुचुर्गों को बिद्ध हास्रम में छो कि अगर आपने अपने बुजर्गों को आज बृद्धा अस्रम छोड़ा है तो क्या कल आपके बच्चे आपको अपने पास रखेंगे, कत्ते ही नहीं रखेंगे, और ये चीजे हम लोग कहते हैं कि हमारा ये दौर जो है बदलता जा रहा है, तो सच में हमारा ये दौर बद में रखती है, हमारे हर चीज का ध्यान रखती है, हमारे पीता कada है अगर बुडाइपे में हम उने छोड़ देसे हैं, तो साद हम से बड़ा बदनसीब इनसान ऍस अधरती पर कोई नहीं है दूसरा को देखकर हमारे दिन में होते हैं, इससे बच्चे कैसे हैं, क्यों नहीं हम अपने बुजबगों का पालन कर रहे हैं? हम उन्हें अभधरभासा का परयोब उनसे करते हैं. उनसे गलस सब्ड बोलते हैं कि या हमारे संसकारों पर उंगली नहीं उठा रहा है. हमारे बच्चे भी तो भी देख रहे हैंना तो कल वो भी वही करेंगे. तो हमें उसके लिए भी तयार रहना चाहिए तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज हमें हमारे भुजर्गों को समझना चाहिए वो कुछ कहना चाहते हैं थोड़ा सा एक काम कर लीजिए कि आप 10 मिनट सिर्फ निकालिए अपने मम्मी पापा के लिए या अपने साथ सुसर के लिए उनके पास बैठ कर उनकी पूरी बात सुन लीजिए देखिए उसमें उन्हें कितनी खुसी होती है कि हाँ हमारे बच्चे हमारे पास बैठ कर हमारी बाते सुन रहे हैं सिर्फ एक काम कर लीजिए प्लीज अगर आप मेरी कहाने सुनते हैं, मुझे इतना सा भी प्यार देते हैं, तो प्लीज सिर्फ एक काम कर लिजिए, आप अपने मम्मी पापा के पास सिर्फ दस मिनट, सिर्फ दस मिनट, आप पूरा दिन काम करिए, पूरा दिन सब को दीजिए, पूरा ताइम सब को दी सिर्फ दस मिनट आप अपने मम्मी के पास बैठ जाए अपने पापा के पास बैठ जाए उन से उनकी बाते करिए देखिए रिष्टे कैसे सुलचते हैं तो फ्रेंट्स मैं फिर मिलती हूं भागतीन और अंतिम भा के साथ इसे के साथ नमस्कार